Bharat Pakistan के लिए एक बार फिर से टेंशन खड़ी कर रहा है। एक बार फिर से Pakistan भारत से थर-थर कांप रहा है। Pakistan ने अमेरिका द्वारा भारत को सशस्त्र ड्रोन देने की आपूर्ति किए जाने का विरोध करते हुए कहा कि इससे सैन्य दुस्साहस की घटनाएं बढ़ सकती हैं, जिससे क्षेत्र में टकराव की आशंका बढ़ेगी। कुछ दिन पहले ट्रंप प्रशासन के एक वरिष्ठ अधिकारी ने कहा था कि अमेरिका भारतीय वायुसेना के आधुनिकीकरण अभियान के लिए सशस्त्र ड्रोन के उसके आग्रह पर विचार कर रहा है। विदेश कार्यालय के प्रवक्ता नफीस जाकारिया ने कहा कि सशस्त्र ड्रोन के इस्तेमाल से टकराव की आशंका बढ़ सकती है, यानी Pakistan को डर सताने लगा है कहीं भारत उसके लिए खतरा पैदा ना कर दे। साथ ही Pakistan ने कहा क्योंकि ये सीमित सैन्य अभियानों को लेकर गैर जिम्मेदाराना रुख की पृष्ठभूमि में सैन्य दुस्साहस को बढ़ावा दे सकता है। जकारिया ने कहा कि Pakistan ने लगातार उल्लेख किया है कि क्षेत्रीय स्थिरता को बरकरार रखना किसी भी अंतर्राष्ट्रीय हथियार स्थानांतरण में मौलिक विचार बिंदु होना चाहिए। आपको बता दें कि अमेरिका और भारत की दोस्ती के बाद अमेरिका भारतीय वायुसेना के आधुनिकीकरण के लिए ड्रोन के ऊपर विचार कर रहा है, जिसके लेकर Pakistan में खलबली मच गई है। अब भारत अमेरिका की दोस्ती के बारे में एक सवाल पर Pakistan के प्रवक्ता ने कहा कि उनके बीच किसी द्विपक्षीय संबंधों के खिलाफ नहीं है, लेकिन ये चीन को रोकने या Pakistan को धमकाने के एजेंडे पर नहीं होना चाहिए। उन्होंने कहा, हम क्षेत्र में अमेरिका द्वारा भारत को दी जा रही भूमिका से चिंतित हैं। ये स्थिति को और खराब करेगा और दुनिया के इस हिस्से में शांति और स्थिरता को खतरा होगा। इस खबर में फिलहाल इतना ही, लेकिन आपको एक खबर अच्छी लगी तो इस खबर को लाइक कीजिए और चैनल को फ्री में सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। अभी क्लिक कीजिए चैनल के लोगो पे और सब्सक्राइब कीजिए Headlines India.